Hii guys, welcome to my channel. आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक ऐसी ट्रिक जिससे आप हार्ड हार्ड प्रॉब्लम्स को भी आप चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। जो ये aptitude टेस्ट होते हैं जो डिफरेंट कंपनीज ऑर्गेनाइज करती है, जिसमें आपको एनालिटिकल reasoning, क्वांटिटेटिव aptitude और इंग्लिश वगैरह के questions आते हैं, उसे आप चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं इस ट्रिक से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे हम अपने लैपटॉप पे आ चुके हैं और सबसे पहले इस प्रोसेस में हमें जो है ऑब्वियसली हमें सबसे पहले क्वेश्चन देखना होगा। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन। ये इस तरीके का कुछ प्लेटफॉर्म होता है, ये अलग-अलग डिफरेंट प्लेटफॉर्म है, तो ऐसा प्लेटफॉर्म होता है। ये क्वेश्चन है, तो अब हमें इसका आंसर निकालना है चुटकियों में। तो इसका क्या प्रोसेस है, सबसे पहले आप अपना फ़ोन निकालिए, ठीक है। ये कैमरे से, इस कैमरे से थोड़ा सा बच करके इसे आप थोड़ा सा ऐसे ऊपर कर देंगे तो ये जो है इतना नहीं आ पाएगा। तो सबसे पहले आप अपना फ़ोन निकालें और उसमें गूगल लेंस एप्लीकेशन डाउनलोड करके उसे खोल लें। इस तरीके से कुछ गूगल लेंस आपका जो है खुल जाएगा। इस, इसके बाद फ़ोन उठाना है आपने और ये जो है क्वेश्चन के आगे ऐसे फोकस करना है और ये क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद ये आप देख सकते हैं यहाँ पे एक होमवर्क है। होमवर्क पे गए और जहाँ जितने में आपका क्वेश्चन है उतने में जो है आपको इसे कैप्चर करना है पूरा। ये अपना क्वेश्चन में जो है कैप्चर हो गया। ये आ गया अपने इसके अंदर, इस ब्लॉक, ये ब्लॉक के अंदर आना चाहिए। बस अब इसे ऊपर स्वाइप करेंगे तो ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है सबसे ऊपर में अपना आंसर दिया हुआ है। इसे क्लिक किया, बहुत सारे एप्लीकेशंस होते हैं, ब्रेनली हो गया, ये कोई टॉपर है, बहुत सारे हैं। तो इसमें से ये देखिए ये thirty two twenty eight twenty four, तो ये अपना क्वेश्चन है thirty two twenty eight twenty तो फोर, ये फोर अपना आंसर है। तो इस तरीके से आप हार्ड से हार्ड प्रॉब्लम्स को जो है आप एक मिनट के, एक से भी कम मिनट के अंदर, तीस चालीस सेकंड के अंदर कर सकते हैं। तो आपका जो हार्ड प्रॉब्लम्स है उसके लिए बहुत सारा टाइम बच सकेगा। तो अब मैं आपको एक और क्वेश्चन करके इसी तरीके से दिखाऊंगा, जिन्हें ना समझ में आए वो वापस समझ लें। सो गाइज एक और क्वेश्चन है, ये देख सकते हैं आप क्वेश्चन, ये आई वॉक सर्टेन डिस्टेंस। इस क्वेश्चन को जो है अपन ढूंढ के दिखाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये इतना बड़ा क्वेश्चन है, इसे टाइप करने में ही कम से कम आपको एक से डेढ़ मिनट लग जाएगा। तो ये इस चीज़ से बचने के लिए जो ये तरीका बहुत कारगर साबित है। तो आइए देखते हैं। ये गए अपन फिर से गूगल लेंस पे और ये हमने क्लिक किया। क्लिक करके फटाक से जो है इसमें ये फटाफट हमने इसको कैप्चर किया। ये हो गया अपना क्वेश्चन पूरा कैप्चर। बस अब इसे जो है स्वाइप करेंगे, ये आ गया गूगल। ये देखिए सबसे ऊपर ही है, इसे हमने क्लिक किया।
ये देखिए ये चार ऑप्शंस भी दिखा रहे हैं, बिल्कुल सेम टू सेम क्वेश्चन है। ओके गए, ये देखिए, देख सकते हैं ये लास्ट में जो है आंसर लिखा हुआ है फाइव आवर्स फिफ्टीन मिनट। तो अपने ऑप्शंस में से ये देखिए ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पे फाइव आवर्स फिफ्टीन मिनट्स दिया हुआ है। तो इस तरीके से देखा आपने कि, कितना लंबा क्वेश्चन था। अभी से बंदा फटाफट टाइप भी करे, कितना ही फास्ट टाइप करे, ये जो है एक मिनट तो ले ही लेगा। तो इस तरीके से जो है हम तुरंत से तुरंत एक क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और हमारे पास बहुत सारा टाइम बाद में बच भी जाएगा। So this is all about it. Thank you and have a nice day.